So hey guys what's up, welcome back to my channel. So guys आज हम रिव्यू करने वाले हैं Acer Aspire 3 laptop का, जो कि आता है Ryzen 5 के प्रोसेसर के साथ में। अब गाइस ये एक लैपटॉप है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर लैपटॉप है एंड साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस सेगमेंट में आपको अच्छे फीचर्स ये जो ऑफर करता है। तभी मैंने इसे जो कि अब मैंने अपने पर्सनल यूजर्स के लिए इसे जो कि बाय किया था। अब गाइस इसे बाय कर कर लगभग यहाँ पर से सेवन मंथ का टाइम हो चुका है और मेरे लिए सेवन मंथ एक जो कि लैपटॉप को रिव्यू करने के लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम था। तो इस जो कि लैपटॉप के बारे में छोटी से छोटी चीज़ से लेकर बड़ी की बड़ी चीज़ के बारे में यहाँ पर से डिटेल में मेरे पास इन्फॉर्मेशन है। अगर आप इस जो कि लैपटॉप को परचेस करने के बारे में सोच रहे थे या फिर किसी को रिकमेंड करने वाले हो या फिर आने वाले ग्रेट यहाँ पर से जो कि सेल में इसे परचेस करने वाले अमेजॉन के, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई ये किस तरह से लैपटॉप यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा एंड लास्ट में यहाँ पर से मेरे ऑनेस्ट ओपिनियन दूंगा कि क्या आपको इसे जो कि परचेस करना चाहिए या फिर इसे जो कि बाय नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले डेफिनेटली वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इस वीडियो बनाने काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग जाती है। तो आपके ओर से अगर एक लाइक मिलता है तो दिल को यार सुकून मिलता है, तो एक लाइक जरूर कर देना। एंड चैनल पे नए हो तो ऐसी पीसी रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगा बेल आइकन उसे भी प्रेस करें, क्योंकि इस लैपटॉप के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको इस चैनल पर डेफिनेटली मिल जाएगी। और हाँ गाइस, अगर आप इसको जो unboxing की वीडियो देखना चाहते हो तो मैंने उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर आई कार्ड में दिया हुआ है और मेरे चैनल पर जाकर भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए यहाँ पर से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब रिव्यू स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले इसका जो नाम मैं आपको बताता हूँ, हालांकि यहाँ पर से मैंने पहले से बताया, इसका नाम है Acer Aspire 3 और ये आता है Ryzen 5 के प्रोसेसर के साथ में। अब इसका जो कि नाम बताना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके और भी काफ़ी सारे जो कि Acer Aspire 3 अगर आप डालेंगे अमेजन और साथ ही साथ फ्लिपकार्ट के ऊपर तो इसके काफ़ी सारे वेरिएंट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं इंटेल के साथ में वगैरह वगैरह। तो इसी वजह से यहाँ पर पहले मैं कंफर्म कर देना चाहता हूँ ये Acer Aspire 3 है और ये आता है Ryzen 5 के प्रोसेसर के साथ में। अब गाइस सबसे पहले नजर डालते हैं गाइस इसके डिजाइन के मामले में और मुझे इसकी डिजाइन कैसी लगी वो भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो डिजाइन वाइज देखा जाए तो गाइस फ्रंट साइड में देख सकते हो आपको ब्रश मेटालिक फिनिश यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जहाँ पर एसर का लोगो इसमें काफी ज़्यादा खूबसूरत सा ही लगता है। एंड बैक साइड में और जो कि साइड में वगैरह देखेंगे तो यहाँ पर हाई क्वालिटी प्लास्टिक का यूज किया गया है। अब डिजाइन वाइज देखा जाए तो मुझे अच्छा खासा लैपटॉप लगा है, मतलब दिखने में बुरा बिल्कुल भी नहीं लगता है। एंड जो मेटालिक फिनिश दी गई है वो भी थोड़ा बहुत यहाँ पर से अच्छा वाला लुक यहाँ पर से आपको प्रोवाइड कर देती है। तो डिजाइन वाइज मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए इसे जो कि यूज़ करने में। एंड अभी तक अगर आप देखेंगे तो कुछ नॉर्मल से क्रैशेस ही आए, जबकि मैं इसे काफ़ी ज़्यादा हार्डली यूज़ करता हूँ, मतलब मैं कैसे भी इसे उठाता हूँ रखता हूँ, फिर भी यहाँ पर देख सकते हो कि टॉप एंड साइड पर आपको इतने ज़्यादा क्रैशेस नहीं मिलते। तो ये भी इसकी मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी। तो गाइज आगे में बढ़ते हैं एंड यहाँ पर से बात करते हैं इसके डिस्प्ले के मामले में। तो गाइज ये एक ऐसा मतलब लैपटॉप है जो कि इस प्राइस सेगमेंट में आपको फुल एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड करता है, जो कि मैंने काफ़ी सारे लैपटॉप देखे इस प्राइस सेगमेंट में आपको फुल एचडी का डिस्प्ले प्रोवाइड नहीं करता है। और कोई प्रोवाइड भी करता है तो इसका एक तो प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा वीक होता है या फिर जो अदर स्पेसिफिकेशन वो काफ़ी ज़्यादा खराब होती है। लेकिन इस लैपटॉप में आपको फुल एचडी का डिस्प्ले मिलता है जो है 15.6 इंचेस का। अब इस जो कि डिस्प्ले की तरफ देखेंगे तो ये एक मतलब कोई भी आईपीएस वाला पैनल नहीं, यहाँ पर आपको टीएफटी डिस्प्ले मिल जाता है। अब यहाँ पर से मुझे थोड़ा सा दिक्कत ये लगी कि जब मैंने इसे जो कि बाय किया तब इसमें मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया, मैं मस्त से इसे जो कि इंजॉय कर रहा था, मेरे जितने भी मेरे काम थे जैसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को हैंडल करना तो मैं इसी लैपटॉप से करता हूँ, कोई ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम नहीं आई। लेकिन जब मैंने मेरा एक गेमिंग लैपटॉप परचेस किया है जिसमें कि मुझे आईपीएस पैनल मिलता है, तो जब से मैंने उस जो कि लैपटॉप को यूज़ करना चालू कर दिया जो कि गेमिंग वाला है, तब मैंने इस लैपटॉप के ऊपर काम करना चाहा तो मतलब फिर मुझे डिफरेंस यहाँ पर से काफ़ी यहाँ पर से दिख रहा था कि टीएफटी और साथ ही साथ आईपीएस में आपको काफ़ी सारे यहाँ पर से मतलब है ना डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है। जो आईपीएस होता है उसके जो कि सैचुरेशन वगैरह या फिर जो कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह वो एकदम एक नेक्स्ट लेवल का होता है। लेकिन ये जो कि डिस्प्ले है फॉर द प्राइस देखा जाए तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन बेस्ट नहीं आप इसे जो कि बोल सकते हो। लेकिन गाइज मैं बोलूँगा ये बेस्ट ही डिस्प्ले इस जो कि प्राइस सेगमेंट में, क्योंकि ना ही तो इस जो कि प्राइस सेगमेंट में किसी कंपनी ने आपको फुल एच डी का यहाँ पर से पैनल ऑफर किया है। यहाँ पर एटलीस्ट एसर ने आपको फुल एच डी का पैनल तो ऑफर यहाँ पर से डेफिनेटली किया हुआ है। तो डिस्प्ले भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लगा और काफ़ी अच्छी तरह से मैं इंजॉय करता हूँ। फुल एच डी वाले वीडियोस काफ़ी अच्छे से यहाँ पर से दिखाई दे देते हैं। ओवरऑल नेट सर्फिंग वगैरह वो भी यहाँ पर से ईजिली हो जाती है, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर से नहीं आने वाला है। एंड गाइस बात करते हैं इसके जो कोई परफॉर्मेंस वाइज, और इसमें आपको काफ़ी अच्छा एक जो कोई कॉम्बिनेशन मिलता है। लेकिन उससे पहले वीडियो अभी तक अच्छी लग रही हो तो यार लाइक कर देना, एंड चैनल पे नए हो तो बार बार कह रहा हूँ भाई सब्सक्राइब कर लो एंड साथ में लगा बेल आइकन उसे भी प्रेस कर लो। अब इसमें आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो है एएमडी की तरफ से आने वाला Ryzen five two five double zero U वाला। अब गाइस इसके साथ ही मतलब इस प्रोसेसर के साथ में आपको एक इंटीग्रेटेड जीपीयू मिलता है जो है वेगा 8 का। अब गाइस सच में मैं अगर मेरे परफॉर्मेंस के बारे में इस जो कि लैपटॉप का एक्सपीरियंस अगर बताना चाहूँ तो गाइस इसमें कोई भी डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड यूज नहीं किया हुआ है, लेकिन यह कहीं पर भी मतलब इस प्राइस सेगमेंट में आपको ऐसा फील नहीं देगा कि भाई इसमें ग्राफिक्स कार्ड नहीं है एंड आप गेम नहीं खेल सकते, ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा। क्योंकि अगर पर्सनली इसमें गेमिंग के बारे में अगर बात की जाए तो इसमें मैंने जी टी ए फाइव खेल चुका हूँ और साथ ही साथ यहाँ पर जो बैटल फील्ड 3, साथ ही साथ जो स्नाइपर इलाइटेड 4 जैसे जो कि गेम में, और इसमें मैंने काफ़ी अच्छी तरह से यूज किया हुआ है, मतलब खेले हुए, और मैं तो मतलब काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हूँ इसके जो गेमिंग परफॉर्मेंस में। लेकिन हाँ गाइस अगर आप यहाँ पर से जी टी ए फाइव जैसे बड़े बड़े गेम यहाँ पर से रन करना चाहते हो तो इसमें साथ जो फोर जी बी रैम आती है ना, तो उससे आपको यहाँ पर से अपग्रेड करना पड़ेगा एट जी बी। अगर आप एट जी बी कर लेते हो तो यहाँ पर से आप जी टी ए फाइव भी खेल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन जो सेटिंग रहेगी वो टेन एटी पी लो रहेगी, यहाँ पर आप हाई एंड में नहीं खेल सकते हो। ऑब्वियसली बात है ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर से यूज नहीं किया है तो आप टेन एटी पी लो सेटिंग में खेल सकते हो, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर से नहीं आने वाली है। बस यहाँ पर आपको जो कि रैम है उसे थोड़ा सा इंक्रीज करना है, फोर जी बी आएगी तो उसमें आप जी टी ए फाइव नहीं खेल सकते हो, उसके लिए आपको एट जी बी रैम यहाँ पर से करनी पड़ेगी, तब जाकर आप इसमें जो कि जी टी ए फाइव खेल सकते हो और बाकी के जितने भी सारे गेम्स है आप इसमें जो कि इंजॉय कर सकते हो। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे देता हूँ टेन एटी पी लो सेटिंग तक आप इसमें बड़ी इजी तरह से गेमिंग कर सकते हो। लेकिन काफ़ी बड़े बड़े जो ग्राफिक डिमांडिंग वाले जैसे जो कि गेम है वहाँ पर आप सेवन ट्वेंटी में तो आराम से खेल सकते हो, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर से नहीं आने वाले। और इस प्राइस सेगमेंट में आपको गेमिंग करवा के दे रहा है, हालांकि ये कोई भी गेमिंग लैपटॉप नहीं, तो भाई इसके लिए तो मतलब कमाल है ये लैपटॉप। इस प्राइस सेगमेंट में आपको गेमिंग करवा के देता है और मतलब काफ़ी अच्छी बात है बिना ग्राफिक्स कार्ड के यार, मतलब आप बोल सकते हो कि राइजन के प्रोसेसर कितना कमाल के यहाँ पर से निकल के आ जाते हैं। तो इसी बात पर लाइक भी ज़रूर कर देना।
एंड गाइस यहाँ पर से आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं गाइस जिसके बैटरी लाइफ के बारे में। अब कंपनी तो यहाँ पर से काफ़ी ज़्यादा क्लेम करते हैं कि यहाँ पर आपको छः घंटे का या फिर साढ़े छः घंटे का बैकअप मिलेगा, लेकिन वो उतना नहीं मिलता है। मैं अगर मेरे पर्सनली यूजर्स की बात करूँ तो मैं इसमें जब भी वीडियोस वगैरह या फिर मेरे जो भी नॉर्मल सा इंटरनेट सर्फिंग वगैरह जो कि काम होता है तो वो मैं इसमें करता हूँ तो मुझे दो घंटे का बैकअप मिलता है। हालांकि वो भी मैंने थोड़ा बहुत यहाँ से ज़्यादा ही बता दिया, इतना तो नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, अगर आप इसमें नॉर्मल से काम करना चाहते हो, इंटरनेट सर्फिंग वगैरह ये सारे काम करना चाहते हो, हेवी लोड नहीं देते हो, तो इसमें दो घंटे के आसपास यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से बैकअप मिल जाएगा। लेकिन अगर आप वीडियो एडिटिंग या फिर थोड़ा बहुत देखिए हेवी वाला काम करते हो तो यहाँ पर आपको एक या फिर उस हिसाब से यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन हाँ, ठीक ठाक सा बैटरी बैकअप दो घंटे भी कुछ बुरा नहीं है अगर लैपटॉप के बारे में बात की ही जा रही है तो। अब यहाँ से बात करते हैं कि गाइस इसकी वीडियो एडिटिंग की परफॉर्मेंस कैसी है। अब गाइस देखिए कि मैं अपने यूट्यूब के वीडियो से वो अगर कुछ अच्छी वीडियो कुछ अच्छा प्रोडक्ट है तो उसकी वीडियो मैं यहाँ पर से मेरे लैपटॉप या फिर जो मेरा पीसी है उससे यहाँ पर से मैं करता हूँ। अभी तो मैं अपने पीसी से ही करता हूँ क्योंकि उसमें हाई एंड वाला यहाँ पर से ग्राफिक्स कार्ड यूज़ किया है। लेकिन जब मेरे पास यहाँ पर से मतलब पीसी नहीं था तो मैं इस लैपटॉप से करता था, तो इसमें मैं फिल्मोरा 9 यूज़ करता था। वो फिल्मोरा 9 से मुझे काफ़ी अच्छे तरह से यहाँ पर से वीडियो एडिटिंग हो जाती थी। हालांकि फिल्मोरा 9 आप जैसे ओपन करेंगे तो थोड़ी बहुत जो है लोडिंग ले लेता है, लेकिन एक बार ओपन होने के बाद अच्छे तरह से ये आप इसमें जो कि वीडियो एडिट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बस यहाँ पर से रेंडरिंग में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा, तो ऑब्वियसली बात है उतना तो आपको रुकना पड़ेगा क्योंकि आप प्राइस भी उतनी ही पे कर रहे हो। तो वीडियो एडिटिंग भी हो जाएगी कुछ टेन एटी पी यहाँ पर से रेजोल्यूशन वाली सिक्सटी एफ एस की, तो आराम से हो जाती है। एंड गाइस बात करते हैं इसके ट्रैक पैड के बारे में, तो ट्रैक पैड का इतना फील मुझे अच्छा नहीं लगा इसमें। जैसे कि गाइस इसमें क्लिक तो अच्छी तरीके से हो जाता है, जो कि लेफ्ट और जो कि राइट साइड के क्लिक इसमें जो दिया गया है वो अच्छी तरह से होता है, और टच भी इसका काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है। लेकिन कभी कभी अगर आप इसमें जो कि है ना मतलब अपनी टच यहाँ पर से करते हो तो ये कभी कभी रिस्पॉन्स ही नहीं करता। मतलब जो आप टच यहाँ पर से जो एरो वगैरह यहाँ पर से लगा रहे हो अपने ट्रैक पैड पर, तो कभी कभी ये ना मतलब चलता ही नहीं, इसका जो कि एरो है वो काम ही नहीं करता है। तो मतलब ये कभी कभी इसका जो कि ट्रैक पैड है वो यहाँ पर से स्टॉप हो जाता है, कभी कभी वर्क नहीं करता है। लेकिन ये प्रॉब्लम कभी कभार ही आ जाती है, हफ्ते में एक दो बार आ जाती है, तो इसमें कुछ इतना प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको। और ट्रैक पैड भी ठीक ठाक सा है, लेकिन मैं नॉर्मली जब मैं यहाँ पर से अपने इसमें रहता हूँ, इस जगह स्टूडियो में रहता हूँ, तो मैं यहाँ पर से माउस का ही यूज़ करता हूँ, तो मुझे ट्रैक पैड की इतनी कुछ ज़रूरत नहीं लगी। और मैं भी आपको रिकमेंड करूँगा कि यार लैपटॉप के जो ट्रैक पैड होते हैं उतने अच्छे नहीं होते, तो आप यहाँ पर से माउस तो डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो, वो तो एक हैंडी होते हैं यूज़ करने में भी, और उसका फील भी कुछ जो कि ज़्यादा ही अच्छा आ जाता है, तो आप यहाँ पर से माउस भी यूज़ कर सकते हो। एंड बात करते हैं इसके कीबोर्ड के मामले में। अब गाइस कीबोर्ड तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, जो कि चिकलेट टाइप का यहाँ पर से आपको फुल साइज कीबोर्ड तो यहाँ पर से मिलता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी बैकलिट नहीं है, और फॉर द प्राइस और इस जो कि सेगमेंट में आपको बैकलिट तो नहीं मिलता है, लेकिन कहीं ना कहीं बैकलिट की यहाँ पर से आपको ज़रूरत लगेगी कभी कभार टाइम की, जब आप अंधेरे में वगैरह यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर से आपको लगेगा कि भाई अगर बैकलिट होता तो काफ़ी अच्छी चीज़ होती, लेकिन वो यहाँ पर से नहीं मिलते, और नहीं है तो कोई और नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इस प्राइस सेगमेंट में आपको कोई ऑफर भी नहीं करता है, तो यहाँ पर भी नहीं है तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं। लेकिन हाँ अगर बैकलाइट होती तो काफ़ी अच्छी होती। और कीज़ की बात करें तो गाइज कोई कोई कीस है कभी कभार लगता है कि आ, मतलब मैं कभी कभार जो टाइपिंग करता हूँ, कभी किसी को मेल वगैरह भेजना होता है मुझे, तो मैं जब टाइप करता हूँ तो कभी कभार जो कीस है वो रिस्पॉन्स नहीं करती। अब पता नहीं क्यों होता है, तो मतलब ये काफ़ी कम बार होता है, लेकिन हाँ इसमें कभी कभार जो किस कीस है वो यहाँ पर से रिस्पॉन्स नहीं करती है। हालांकि ये जो कि हफ्ते में जैसे मैंने आपको बताया एक दो बार ये हो जाता है, तो ये भी सर्विस की प्रॉब्लम यहाँ पर से लगती है। तो आप यहाँ पर से देख सकते हो इस तरह से इसका जो कीबोर्ड मिलता है। अब गाइस बात करते हैं फाइनली इसकी जो कि परफॉर्मेंस के बारे में कि भाई इसकी जो परफॉर्मेंस कैसे है, लैपटॉप कैसा है, एंड लास्ट में बात करते हैं क्या इसे आपको बाय करना भी है या फिर नहीं करना है। तो गाइस परफॉर्मेंस की बात करें तो इस प्राइस सेगमेंट में कमाल का है भाई, कमाल के यहाँ पर से आपको Ryzen 5 का जो प्रोसेसर मिलता है अल्टीमेट लेवल की यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस दिला कर दे देते हैं। इस प्राइस सेगमेंट में हार्डली यहाँ पर से आई थ्री मिलेगा, जिसके जो परफॉर्मेंस देखेंगे तो एकदम मतलब है ना खराब लेवल की होती है, जिससे कि वो पर आप गेम ही नहीं खेल सकते हो। लेकिन इसमें आप एटलीस्ट गेम तो खेल सकते हो, वो भी जी टी ए फाइव जैसे, लेकिन उसके लिए आपको रैम अपग्रेड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें, तो परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। वीडियो एडिटिंग हो जाती है टेन एटी पी लेवल के, नॉर्मल से सारे जो कि काम है बड़ी इजीली हो जाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती इसमें। तो परफॉर्मेंस वाइज मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। बात करते हैं अपग्रेडेशन की कि यहाँ पर आपको क्या कुछ चीज़ें अपग्रेड करनी पड़ेगी एंड करना चाहिए। तो गाइस देखिए कि इसमें नॉर्मली हार्ड ड्राइव आती है, अगर आप इसे जो कि हार्ड ड्राइव वाला वेरिएंट खरीदते हैं तो यहाँ पर वन टी बी के हार्ड ड्राइव मिलते हैं। अब हार्ड ड्राइव से एक काफ़ी ज़्यादा डिसएडवांटेज मिलता है कि इसमें जो कि ना आप जब इसे बूट करेंगे तो काफ़ी टाइम के बाद ये जो कि बूट होता है, एंड साथ ही साथ इसे बूट होने के बाद कुछ टाइम देना पड़ता है। इसके सारे जो मतलब ऐप्स है जो कि स्टार्टिंग में जब आप इसे बूट करते हैं तब सारे जो कि लोड होने के लिए, तब ये क्या करता है, अगर आप इसकी स्टार्टअप किया यानी कि बूट किया, बूट करने के बाद अब जल्दी से इसमें ना ऐप्स ओपन नहीं करेगा। अगर ऐप्स ओपन करें तो ये लैग होने लगता है या फिर हैंग होने लगता है। तो इस वजह से यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि भाई यहाँ पर आप एटलीस्ट टू फोर्टी जी बी के एस एस डी जरूर यूज़ करना। यहाँ पर M dot two S S D यहाँ पर आपको स्लॉट भी दिया गया है M dot two S S D का। तो यहाँ पर मैंने टू फोर्टी जी बी की डब्ल्यू डी की यहाँ एस एस डी यूज़ की हुई है। इससे तो क्या होता है कि गई ये लैग नहीं होता है, जबकि अगर आप इसे डायरेक्टली बाय कर कर यूज़ करेंगे तो लैग होता है। तो ये एस एस डी लगाने के बाद कोई भी लैग नहीं होता है, एंड साथ ही साथ जो बूटिंग टाइप है वो भी कम हो चुका है। तो मतलब एकदम काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको मिलता है। तो यहाँ पर आपको एस एस डी अपग्रेड जरूर कर लेनी है। एंड फोर जी बी इसमें रैम मिलते हैं। अब फोर जी बी यार स्मार्टफोन में ही कम पड़ने लगे है, तो आप लैपटॉप की बात की जा रही है तो फोर जी बी ऑब्वियसली बात है यहाँ पर आपको कम लगने लगेगी। तो यहाँ पर आप एट जी बी एटलीस्ट कर लेना, जिससे कि आपको मतलब काफ़ी अच्छी तरह से परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। और गेमिंग में भी यहाँ पर आपको जी टी ए फाइव जैसे गेम है आप ईजिली यहाँ पर से रन कर सकते हो। फाइनली बात करते हैं क्या इस जो कि लैपटॉप को आपको परचेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो भाई डेफिनेटली हाईली रिकमेंड है, आप इस जो कि लैपटॉप को बिल्कुल परचेस कर सकते हो। जिस प्राइस सेगमेंट में आता है, मैंने इसे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में परचेस किया था। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको Ryzen five two five double zero U वाला प्रोसेसर है, जिसके साथ आपको वेगा एट मिलता है, साथ ही साथ फुल एच डी वाली डिस्प्ले मिलती है, प्यारा सा दिखने वाले डिजाइन मिलते हैं, ओवरऑल एक आपको लैपटॉप मिलता है जहां पर आप गेमिंग भी और वीडियो एडिटिंग जैसे काम है वो भी कर सकते हो। तो भाई और क्या चाहिए इस जो के प्राइस सेगमेंट में, तो मतलब एकदम कमाल और अच्छी डील है तो आप इसे ज़रूर ग्रैब कर सकते हो। ये मतलब है ना सेल में काफ़ी कम प्राइस सेगमेंट में मिलता है, लेकिन हालांकि अगर नॉर्मल भी परचेस कर सकते हो कोई बुरी डील नहीं है ये, डेफिनेटली कोई बुरी भी डील नहीं है, तो आप इसके साथ जा सकते हो। इसकी जो कि बेस्ट बाइंग लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, जाइए अमेजॉन पर और इसे जो कि बाय कर लीजिए। लेकिन हाँ, अगर आप इसे बाय कर ही रहे हो तो M dot two two forty G B की डब्ल्यू डी की यहाँ पर से एस एस डी जरूर बाय कर लेना एंड एक जो कि डी डी आर फोर वाली फोर जी बी की एक रैम भी यूज़ कर लेना, बाय कर लेना, क्योंकि अगर आप ये दो चीज़ नहीं लगाते हो तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लैग्स आपको देखने के लिए मिलेगा एंड जो कि जी टी ए फाइव जैसे गेम है अगर आप रन करना चाहते हो तो आप रन नहीं कर सकते, तो ये दो चीज़ ज़रूर बाय कर लेना अगर आप इसे जो कि लैपटॉप को परचेस कर रहे हो तो। तो बस यही था इस जो कि लैपटॉप का फुल्ली रिव्यू, मेरा जो कि एक्सपीरियंस इसे जो कि यूज़ करने के बाद में पूरा का पूरा सेवन मंथ का। आई होप कि मैंने आपको सारी बातें बता दी है, लेकिन आपको लगता है कि मैं और कुछ आपको बताऊँ तो वो जो भी आपके मन में क्वेश्चन है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, उसका मैं आंसर देने की पूरी की पूरी यहाँ पर से जो कोशिश करूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। बाय द वे अगर आपको लैपटॉप अच्छा लगे, लिंक दी है, जाइए इसे जो परचेस कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे एक लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में लगा बेल आइकन उसे भी प्रेस कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ वीडियो के साथ में, तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।